नमस्कार, सुबह के नौ बज चुके हैं, नाइन एएम देख रहे हैं आप। मैं हूं रश्मि श्रीवास्तव आपके साथ और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए काउंटिंग जारी है। रुझानों के मुताबिक हरियाणा में कांग्रेस सरकार बना सकती है। कांग्रेस ने रुझानों में बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। कांग्रेस सत्तावन सीटों पर आगे है, वहीं बीजेपी बीस सीटों पर आगे है। आईएनएलडी दो पर आगे है, वहीं सात सीटों पर अन्य आगे है और यहां सरकार बनाने के लिए छियालीस सीटों की जरूरत होती है। जम्मू कश्मीर में आवाम किस पर मेहरबान होगी, रुझानों से तस्वीर झलकने लगी है। जम्मू कश्मीर की नब्बे विधानसभा सीटों पर काउंटिंग जारी है। सुबह आठ बजे से ही वोटों की गिनती शुरू हो गई है और शुरुआती रुझान आने लगे हैं। बता दें कि अभी कांग्रेस और इसके साथ ही एनसी गठबंधन और भाजपा में कड़ा मुकाबला देखा जा रहा है। बता दें कि दो हज़ार उन्नीस में आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाए जाने के बाद जम्मू कश्मीर में पहली बार इस साल वोटिंग की गई है और ऐसे में कड़ी सुरक्षा के बीच काउंटिंग चल रही है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां जम्मू कश्मीर में बीजेपी पिछड़ती हुई नजर आ रही है। तो कड़ी सुरक्षा के बीच वोटों की गिनती जारी है और ऐसे में इस बार जनता ने किस पर अपना भरोसा जताया है, जनता ने किसे बहुमत दिया है, ये अब से थोड़ी ही देर में साफ हो जाएगा। तस्वीरें पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगी। तो हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए काउंटिंग जारी है और रुझानों के मुताबिक हरियाणा में कांग्रेस सरकार बना सकती है। कांग्रेस ने रुझानों में बहुमत का आंकड़ा पार कर लिया है। बता दें कि कांग्रेस सत्तावन सीटों पर आगे है, वहीं बीजेपी बीस सीटों पर आगे है। आईएनएलडी दो पर आगे है, सात सीटों पर अनी आगे है और यहां सरकार बनाने के लिए छियालीस सीटों की जरूरत होती है। जम्मू कश्मीर में इस बार किसकी सरकार बनती है, ये तस्वीरें अब धीरे-धीरे करके साफ होने लगी है। जम्मू कश्मीर की नब्बे विधानसभा सीटों पर काउंटिंग चल रही है। सुबह आठ बजे से ही वोटों की गिनती शुरू हो गई है और शुरुआती रुझान भी आने लगे हैं। कांग्रेस, एनसी गठबंधन और भाजपा में यहां कड़ा मुकाबला दिख रहा है। साल दो हज़ार उन्नीस में आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाए जाने के बाद जम्मू कश्मीर में यहां पहला विधानसभा चुनाव है और शुरुआती रुझानों में अब भाजपा और कांग्रेस एनसी के बीच गैप बढ़ता ही जा रहा है। शुरुआती रुझान में एनसी कांग्रेस गठबंधन इकतालीस सीटों पर आगे है, जबकि भाजपा अट्ठाईस सीटों के साथ पीछा कर रही है। पीडीपी पांच और अन्य बारह सीटों पर आगे है और अब तक छियासी सीटों के रुझान आ गए हैं।
और बीजेपी मुख्यालय से इस वक्त सहयोगी प्रीतम हमारे साथ जुड़ गए हैं। प्रीतम, जो शुरुआती रुझान है हरियाणा और जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के, वो अब धीरे-धीरे करके सामने आ रहे हैं और दोनों ही जगहों पर कांग्रेस आगे है, बीजेपी पिछड़ती हुई नजर आ रही है। क्या हलचल इस वक्त बीजेपी कार्यालय में, क्या तस्वीरें वहां देख पा रहे हैं आप?
चाहे कोई अन्य दिन हो, इस वक्त बीजेपी कार्यालय में हलचल नहीं होती है। बीजेपी कार्यालय में हलचल आपको 11 बजे के आसपास देखने को मिलती है। लेकिन चूंकि आज भारतीय जनता पार्टी के लिए जहां पूरे देश में नवरात्र मनाई जा रही है, भाजपा के लिए आज का दिन शुभ नहीं है ऐसा लगता है। चूंकि जो हरियाणा के नतीजे आ रहे हैं, जो रुझान आ रहे हैं, उससे वहां भाजपा बुरी तरीके से पिटती पिटती नजर आ रही है। जम्मू-कश्मीर के नतीजे भी भाजपा के माफिक नहीं है। तो लिहाजा जो प्रतिक्रिया है उसमें भाजपा देने से, भाजपा के नेता रिएक्शन देने से परहेज कर रहे हैं। लेकिन जो पाँच तारीख को पोलिंग हुई थी उसके बाद जिस तरह से एग्जिट पोल सामने आया था उससे पता चल गया था कि आठ तारीख का दिन, आठ अक्टूबर का दिन भाजपा के लिए शुभ नहीं होने वाला है। और जो एग्जिट पोल में जिस तरीके के जिस तरह से तस्वीर दिखाई गई थी कमोबेश वही तस्वीर सामने आ रही है। हरियाणा में पूरे दस साल के बाद जो भाजपा की सत्ता जा रही है, वहां पे कांग्रेस सत्ता हासिल करती जा हासिल कर, कर रही है। सीधे सीधी फाइट है भाजपा और कांग्रेस में, और एक प्रकार से भाजपा से कांग्रेस ने ये राज्य अपने हिस्से में ले लिया है, ऐसा रुझान से पता चलता है। बात करेंगे जम्मू-कश्मीर की। जम्मू-कश्मीर में जम्मू जो है वो हिंदू डोमिनेटिंग इलाका है, कश्मीर जो है वहाँ पे मुस्लिम समुदाय के लोग हैं।
जी।
लेकिन जम्मू संभाग में भी कांग्रेस जो है उसको अच्छी अच्छी सीटें मिल रही है। यानी वहाँ के जो हिंदू मतदाता हैं उसमें भी भाजपा के प्रति आकर्षण कम कम हुआ है। ये तब हुआ है।
बिल्कुल प्रीतम, और यही वजह है कि जम्मू-कश्मीर की अगर हम बात करें तो अब तक के जो रुझान सामने आए हैं 9 बजे तक की अगर हम बात करें तो जो मुकाबला है वो कांटे का देखा जा रहा है कांग्रेस और बीजेपी के बीच जम्मू-कश्मीर में।
हाँ जी बिल्कुल कांटे का मुकाबला है, लेकिन लेकिन शुरुआती बढ़त नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस को है। उसके साथ साथ अगर पीडीपी जो मुफ्ती मोहम्मद सईद की पार्टी है, जिसको जो पांच सीटों पे आगे आगे चल रही है, अगर इन तीनों को मिला दे तो बहुमत का आंकड़ा पैंतालीस छियालीस का है और ये लोग तकरीबन जो है सैंतालीस अड़तालीस के आसपास पहुंच रहे हैं। यानी ये लोग सरकार बनाने की स्थिति में है। भाजपा को ये सोचना पड़ेगा कि आखिर जिस जम्मू-कश्मीर से उसने आर्टिकल थ्री सेवेंटी हटाकर एक बहुत बड़ा काम किया था, उसके घोषणा पत्र में शुरुआत से ही
बिल्कुल प्रीतम, और देखिए ये तो अभी शुरुआती रुझान है, अभी तो एक घंटे का वक्त हुआ है, आगे जब वोटों की गिनती आगे बढ़ेगी हो सकता है कि तस्वीरें इसके उलट भी देखने को मिले, तो अभी कुछ भी कहना मुश्किल है क्योंकि पिक्चर अभी पूरी तरह से क्लियर नहीं हुई है, अभी तो वोटों की गिनती जारी है।
हाँ बिल्कुल, आपने ये बिल्कुल सही कहा कि अभी जब तक लगभग पचास फीसदी काउंटिंग नहीं होती है तब तक कहना मुश्किल होगा कि कौन पार्टी जीत रही है, कौन पार्टी हार रही है। ये आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि हम लोगों ने 2015 का विधानसभा चुनाव देखा है बिहार में, तब भाजपा आगे चल रही थी शुरू दस बजे तक, साढ़े दस बजे तक, लेकिन जैसे जैसे दिन ढलता गया आरजेडी की सरकार बन गई, नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बन गए।
जी।
अभी शुरुआती गणना चल रही है, लेकिन जो शुरुआती गणना है उसके रुझानों में भाजपा के लिए कोई शुभ संदेश नहीं है। इतना कसम ये सं, इतना संदेश जम्मू कश्मीर के मतदाताओं और हरियाणा के मतदाताओं ने दे दिया है, बता दिया है कि महंगाई की बात कीजिए, बेरोजगारी की बात कीजिए और मुद्दे की बात कीजिए, भावनात्मक मुद्दों के सहारे आप चुनाव एक दो तो जीत सकते हैं, लेकिन ये कोई दीर्घकालिक समाधान नहीं है। युवाओं को नौकरी चाहिए, महिलाओं को घर का राशन चाहिए और ये राशन केवल पाँच किलो चावल और अनाज बांटने से नहीं होगा। जी।
बिल्कुल प्रीतम, और इंतजार करना होगा, अभी कुछ और वक्त जैसे बीतेगा तस्वीरें और भी ज्यादा स्पष्ट हो जाएंगी कि आखिर जनता ने किसे अपना बहुमत दिया है। बहुत शुक्रिया प्रीतम आपका तमाम जानकारी के लिए। तो हरियाणा और जम्मू कश्मीर में वोटों की गिनती जारी है और अब तक के रुझानों की अगर हम बात करें तो दोनों ही जगहों पर कांग्रेस को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है। फिलहाल इंतजार करना होगा और देखना होगा कि इस बार सरकार किसकी बनती है।